उत्तर प्रदेश के प्रयागराज से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। यहाँ एक ही परिवार के पांच लोगों की हत्या कर दी गई। इतना ही नहीं, वारदात के बाद आरोपियों ने घर में आग लगा दी। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस की इस कार्रवाई पर मृतकों के परिजन सवाल उठा रहे हैं। उनका कहना है कि बिना बताए पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए कैसे भेज दिया। इसे लेकर विरोध प्रदर्शन भी हुआ। इस मामले में एडीजी प्रयागराज का कहना है कि घटनास्थल की फॉरेंसिक जांच कराई जा रही है। वहीं विपक्ष ने सीएम योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधते हुए प्रदेश की कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं। इंडिया टुडे से जुड़े पंकज श्रीवास्तव से मिली जानकारी के मुताबिक घटना प्रयागराज के थरवई थाना क्षेत्र के खेवराजपुर गांव की है। यहां 23 अप्रैल को तड़के एक परिवार के मुखिया समेत पांच सदस्यों की हत्या कर दी गई। मृतकों में दो साल की बच्ची भी शामिल है। इस हमले में एक पांच साल की बच्ची बच गई। मृतकों के रिश्तेदार प्रदीप ने पुलिस को बताया कि उनके भाई राजकुमार यादव पचपन साल, भाभी कुसुम पचास साल, उनकी किसी ने हत्या कर दी है। इसके साथ ही परिवार के तीन अन्य सदस्य, जिनमें उनकी बेटी, बहू और पोती की भी हत्या कर दी गई है। इस सामूहिक हत्या को अंजाम देने वाले आरोपियों ने सबूत मिटाने के लिए घर में आग भी लगा दी। इस घटना के बारे में जानकारी देते हुए प्रयागराज के एसएसपी अजय कुमार ने जो बताया आपसे साझा कर देते हैं। वे बोले, आज सुबह करीब साढ़े पाँच बजे पुलिस को सूचना मिली थी कि एक घर में करीब चार पांच लोग मृत अवस्था में हैं। सूचना पर तत्काल पुलिस टीम मौके पर पहुंच गई। मौके पर पाया गया कि घर के मुखिया, उनकी पत्नी, एक बेटी, एक बहू और एक पोती की मृत्यु हो गई है। वहीं एक पोती जिसकी उम्र पाँच साल है वो जीवित है। फिलहाल पुलिस उसे संभाल रही है। एसएसपी ने आगे बताया, घर के एक बेडरूम में आग भी लगी हुई थी जिसे दमकल ने बुझा दिया। अभी सविता के परिजन और बाकी ससुराल पक्ष के लोग यहां पहुंच गए हैं, उनसे बात जारी है। वो जो भी तहरीर देंगे उसे तत्काल मुकदमे में दर्ज कर लिया जाएगा। एसएसपी का कहना है कि इस घटना की जांच करने के लिए सात टीम्स बनाई गई हैं, जिनमें फील्ड टीम और डॉग स्क्वाड ने सबूत इकट्ठा करना शुरू कर दिया है। पोस्टमार्टम के बाद चीजें और भी साफ होंगी, जिससे जांच में मदद मिलेगी। वहीं मृतका सविता के परिजनों का कहना है कि जब पुलिस पहुंची तब तक सास कुसुम जिंदा थी, उसे इलाज के लिए अस्पताल भेज दिया गया। साथ ही चारों शवों को भी रवाना कर दिया गया। पुलिस ने उनको ये भी नहीं बताया कि उन्हें किस अस्पताल में भेजा गया है। एक ही परिवार के पांच लोगों की हत्या की खबर सामने आने पर विपक्ष ने यूपी सरकार पर निशाना साधा है। बसपा सुप्रीमो मायावती ने ट्वीट कर घटना की निंदा की। उन्होंने लिखा, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में एक ही परिवार के पांच लोगों की निर्मम हत्या किए जाने की खबर अति दुखद, निंदनीय और चिंताजनक है। सरकार घटना की तह में जाकर दोषियों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई सुनिश्चित करे। वहीं सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने बीजेपी सरकार के राज में प्रदेश में कानून व्यवस्था पर सवाल उठाते हुए ट्वीट कर कहा, भाजपा 2.0 के राज में यूपी डूबा अपराध में, आज का अपराधनामा। इधर समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता अनुराग भदौरिया ने कहा कि उत्तर प्रदेश की सरकार जाति धर्म की राजनीति और मार्केटिंग इवेंट्स में व्यस्त है। यहाँ अपराधी सरेआम घूम रहे हैं, लगातार हत्याएं हो रही हैं। प्रयागराज में दो बार हत्या की घटना हो चुकी है। एक परिवार के पांच पांच लोगों की हत्या हुई है, लेकिन सरकार हाथ पर हाथ रखकर बैठी है। प्रभु उत्तर प्रदेश में अपराधियों और मार्केटिंग इवेंट्स की राजनीति रोकिए। ये खबर आपके लिए लिखी थी हमारे साथी आयुष ने। कैमरा के पीछे हैं जेरी, मैं हूं आस्था। अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।